Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं pregnancy में यूरिन लीकेज की समस्या क्यों होती है, इसके क्या कारण है और इसका उपाय क्या है। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। pregnancy के नाइन्थ मंथ में महिलाओं के लिए काफ़ी मुश्किल भरे होते हैं, क्योंकि इन महीनों में महिला को कई मानसिक और शारीरिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। pregnancy की पहली तिमाही और दूसरी तिमाही में महिलाओं को उल्टी, जी मचलाना, लूज मोशन और चक्कर आना, सिर दर्द की प्रॉब्लम होती है। इन्हीं में से एक प्रॉब्लम है यूरिन लीकेज की, कि ये क्यों होता है। तो pregnancy की तीसरी तिमाही यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर में ज़्यादातर महिलाओं को यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम होती है। इसके क्या कारण हो सकते हैं, आइए जानते हैं। तो इसका पहला कारण ये है कि pregnancy में आखिर यूरिन लीकेज क्यों होता है। pregnancy में यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम बहुत नॉर्मल है। हर तीन में से एक महिला को pregnancy के दौरान तीसरी तिमाही में यूरिन लीकेज की परेशानी होती है। कई बार महिलाओं को हंसते हुए, बोलते वक्त, सोते समय, उल्टी करते समय, खांसते समय यूरिन लीकेज हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पेट का आकार बढ़ता है और ब्लेडर यानी मूत्राशय पर दबाव पड़ता है। ब्लेडर पर दबाव बढ़ने से यूरिन लीकेज होता है। pregnancy के आखिरी महीने में जो मांसपेशियां रहती हैं उन पर उनके फैलने से स्फिंक्टर मसल्स कमज़ोर पड़ने लगते हैं और लीकेज यानी कि यूरिन लीकेज एक या दो दिन होना तो काफ़ी नॉर्मल है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप टेंशन ना लें, अपने डॉक्टर से मिलिए। बहुत ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है ये। तो यूरिन लीकेज होने की वजह से आपको क्या क्या बातें और ध्यान में रखनी चाहिए कि होता है, तो आपको डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है। तो पहले तो आप कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अधिक मात्रा में पानी पिएं और बहुत अधिक लंबे समय तक अपनी बाथरूम को रोक कर बिल्कुल भी ना रखें। अगर आप सोए हुए रहते हैं और आपको बाथरूम आती है तो आप तुरंत चले जाइए, क्योंकि इससे आपको डिहाइड्रेशन की परेशानी होगी और आपको और परेशानी हो सकती है। तो pregnancy के दौरान आपको टॉयलेट को बिल्कुल नहीं रोकना है। अब बात ही करते हैं, आपको स्ट्रेस फ्री रहना है, अपनी डाइट में हेल्दी फ्रूट्स खाइए। pregnancy में अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो इसे कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इससे भी यूरिन लीकेज होने की प्रॉब्लम देखी जाती है और कई महिलाओं में होती है। इसके साथ ही आपको और ये भी करना है कि अगर आप बहुत ज़्यादा कैफ़ीन का सेवन करते हैं, चाय बहुत ज़्यादा पीते हैं, कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पीते हैं, तो इन चीज़ों को भी कंट्रोल करिए। आप मात्रा में पी सकते हैं, लेकिन इसकी थोड़ी कम मात्रा लीजिए, क्योंकि एकदम पॉसिबल नहीं हो पाता है किसी भी चीज़ को छोड़ना। तो आप इनका सेवन कम कर सकते हैं, जिससे आप यूरिन लीकेज की जो परेशानी है वो नहीं होगी।
Pregnancy के दौरान ये बहुत ज़्यादा नॉर्मल है लीकेज की प्रॉब्लम होना। कभी कभी ब्रश करते समय आपको उल्टी जैसा महसूस होता है या मितली जैसा महसूस होता है और बहुत ज़्यादा आप खांसते हैं, उससे भी यूरिन लीकेज हो जाता है। तो आप बिल्कुल भी परेशान ना होइए, क्योंकि तीन में से एक महिला को होती है, यानी कि किसी भी महिलाओं को हो सकती है और बहुत नॉर्मल है। और ये तीसरा तिमाही यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर रहता है जब ज़्यादा होता है, क्योंकि नसों पर दबाव पड़ता है, पेट का आकार बढ़ता है, आपका भी वेट बढ़ता है, बेबी का भी वेट बढ़ता है। तो इसमें हँसते हुए, बोलते हुए, खांसते समय काफ़ी नॉर्मल है, तो आपको यूरिन लीकेज हो सकता है। लेकिन आपको बार बार हो रहा है कि बहुत ज़्यादा हो गया, दस से पंद्रह बार हो गया, चौबीस घंटे के अंदर दस बार हो गया, आठ बार हो गया, तब आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अगर आपको खांसते समय, उल्टी होते समय होता है तो ये काफ़ी नॉर्मल है, क्योंकि आप जैसे ही खांसते हैं, जैसे ही आप उल्टी करते हैं, तो जो आते हैं अंदर की वो बहुत ज़्यादा खिंचाती हैं, उन पर खिंचाव आता है, उससे यूरिन लीकेज होता है और सभी महिलाओं को होता है, क्योंकि तीन में से एक को होता है तो ये नॉर्मल ही है। तो आप आपके डॉक्टर को तब दिखाइए, इसमें जो बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। डॉक्टर को बताएंगे तो वो उनकी ट्रीटमेंट देंगे, तो आप स्ट्रेस फ्री रहेंगे। और आपको कुछ और भी प्रॉब्लम होती है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर बात कीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। आपके कुछ क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। Thanks watching for this video.